सो हे गाईस कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बढ़ी होंगे सो गाईस आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस तरीके से आपने रेड्मी 10 मुबाइल में एपस को हाइड कर सकते हो चाहिए वो कोई भी एपस हो वाटसप हो इस्टाग्राम वो कोई भी एपस हो उसको बड़ी आसन तरीके से आप हाइड कर पाएंगे तो वीडियो को लास तक देखना क्योंकि दोस्तों इसमें जो है तरीका बदल गया है एप हाइड करने का तो यहाँ पर सबसे पहले आपको करना है कि अपने मुबाइल की जो सेटिंग है उसको उपिन कर लेना है किसी भी एपस को हाइड करने के लिए उसके बाद यहाँ पर आपको एक सर्च बार मिलना है तो आपको सिंपली सर्च बार पर टैप करना है यहाँ पर आपको क्या सर्च करना है यहाँ पर लिख देना है HIDD जैसे आप HIDD लिखोगे तो यहाँ पर सबसे पहले नमबर पर आपसे मिला है hidden apps तो आपको इस पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करते ही आपके सामने इस तरीके से आजाएगा अब यहाँ पर आपको करना गया है यहाँ पर देखिए जितने भी apps आपके mobile में होगे सारे सारे सो जाएंगे अब यहाँ पर जिसको भी आप hide करना चाहते हो उसको यहाँ से select कर लिजिए और select करने के बाद यह दोस्तों आपके apps जो हाइड हो जाएंगे home screen से मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर मैंने एटल को hide कर दिया तो यहाँ पर आप देख वा रहे हो कहीं पर भी एटल application नहीं मिलेगी आपको तो अब मैं आपको बताता हूँ कि hideaway application को देखना कैसे है तो hideaway apps को देखने के लिए सबसे पहले इसको इरेबल करते ही आपके सामने आपको patent डालना पड़ेगा और उसके बाद फिर से confirm करना है और यहाँ पर next पर click करना है next पर click करने के बाद यहाँ पर आप चाहओ तो my account को add कर सकते हैं otherwise यहाँ पर don't add पर click करके यहाँ पर not know पर click कर देजिए तो इस तरीके से यहाँ पर not know पर मैंने click कर दिया आप दोस्तो आपके apps lock में जो है यहाँ आपs hide में जो है app lock भी लग चुगा है यहाँ पर मैं फिर से दिखाता हूँ देखे फिर से किया तो यहाँ पर app lock भी मांग रहा है तो इसी तरीके से तो आप किसी भी application को यहाँ पर hide कर सकते हो और उस पर app lock लगा सकते हो तो अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like करके चैनल को subscribe जरू करिएगा